हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौम्या। Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं बेसन वाली अरबी की सूखी सब्जी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। कहीं बाहर सफ़र पे जाना हो तो आप इस सब्जी को अच्छी तरीके से भून करके साथ में ले जा सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें और मेरे चैनल को सपोर्ट करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अरबी की सब्जी। अरबी की सब्जी बनाने के लिए गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच तेल। चाहे तो आप सरसों का तेल डालें, चाहे आप रिफाइंड ऑयल डालें। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे one and the half teaspoon अजवाइन। जितनी अरबी ली हो उस हिसाब से आप मसाले डाल सकते हैं या अपने हिसाब से मसालों को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अजवाइन जैसे ही थोड़ी सी चटकने लगेगी, साथ ही इसमें डाल देंगे हींग चुटकी भर। अब इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून अदरक और मिर्च क्रश की हुई और मिक्स करेंगे और करीब दस से बीस सेकंड तक भूनेंगे। साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। ऑयल में हरा धनिया भूनने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। हरे धनिया को मिक्स करने के साथ ही इसमें डालेंगे one and the half tablespoon बेसन। ये भुना हुआ बेसन है, मैं बेसन को भून करके रखती हूँ बिना घी या बिना ऑयल के। बेसन को बिल्कुल स्लो हीट पर भून करके शीशी में भर करके रख देती हूँ। जब भी हमें सब्जी में डालना होता है तो बेसन को ज़्यादा भूनना नहीं पड़ता है। One and the half tablespoon बेसन डाल करके ऑयल में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे मसाले। अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर टू टी स्पून। बहुत सारे लोग इसमें सौंफ पाउडर भी डालते हैं, अगर आप डालते हो तो डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून खटाई डालेंगे, वन फोर टी स्पून गरम मसाला डालेंगे, नमक टेस्ट के अनुसार डालेंगे और सभी मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मसालों को मिक्स करने के साथ ही इसमें डालेंगे अरबी। अरबी को उबाल करके छील करके फ्रिज में रख दिया था जिससे कि ठंडी हो जाए। ठंडी होने के बाद जब हम कट करते हैं तो वो मैशी मैशी सी नहीं होती हैं। तो इस तरीके से पीसेस बहुत अच्छी तरीके से कट हो जाते हैं। अरबी को डाल देंगे कढ़ाई में और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब अरबी को मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से मसाले अरबी के ऊपर लिपट गए हैं। ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आ रहा है। आप देख सकते हैं अरबी पे फटाफट मसाला सारा चिपक गया है। अब अरबी को भूनेंगे, करीब पाँच से छह मिनट तक अरबी को भूनेंगे। आप देख सकते हैं एक एक पीस अलग अलग है। अगर हम गरम गरम अरबी को इस तरीके से भूनते हैं तो अरबी एकदम मैशी सी हो जाती है, एकदम हलवा सा बन जाता है। और अगर ठंडी करने के बाद अरबी को इस तरीके से डालते हैं तो वो मैशी मैशी नहीं होती है और पीसेस अलग अलग रहते हैं। अच्छी तरीके से मसाले को इस तरीके से मिक्स करने के बाद अरबी को ढक देंगे और करीब एक एक डेढ़ डेढ़ मिनट के बाद अरबी को चलाते रहेंगे बीच बीच में और अरबी को भुनने देंगे। देखिए इस तरीके से अरबी को बीच बीच में चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है भुन करके अरबी का। जब अरबी भुनती है तो इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो थोड़ी भुनी हुई अरबी बनाएं। अरबी को भुनते हुए करीब छः से सात मिनट हो गए हैं। अब थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और अरबी को करीब दो से तीन मिनट तक और भूनेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से अरबी भुनी है और देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है और उससे ज़्यादा टेस्टी बनी है। इस तरीके से आप अरबी की सब्जी को ज़रूर बना करके देखें। धनिया भी अच्छी तरीके से भुन गया है, आप देख सकते हैं, और अरबी का कलर कितना अच्छा है भुनने के बाद में। अरबी की सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। गैस को बंद कर देंगे। अब अरबी को सर्व करेंगे।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी ही नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।